बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने क्या देखा है अभी? पिछले लेक्चर में हमने जो है ना ये इनकी तीन टाइप्स देखी हैं आईजीजी, आईजीए और आईजीएम। अब हम देखते हैं कि ये IgE और IgD क्या होती है। ठीक है, दो रह गई हैं, छोटी सी हैं। देखिए IgE पहले देखते हैं। देखें सिंपल सी चीज है, इसमें दो कंसेप्ट है, सिर्फ दो कंसेप्ट छुपे हुए हैं इसके अंदर कि ये आपका ब्लड है, ठीक है, सर्कुलेशन है, और इसके अंदर क्या पड़े हुए हैं, basophils पड़े हुए हैं। क्या है basophils, समझते हैं? व्हाइट ब्लड सेल्स की टाइप होती है, ठीक है। जब basophils ब्लड से बाहर निकलकर at the site of inflammation आएंगे, जहां पे इन्फ्लेमेशन हो रही है, जहां पे टिश्यूज में पैथोजन पड़ा हुआ है, जैसे ही बाहर आएंगे आप इनको क्या कहेंगे, मास्ट सेल्स कहेंगे। क्या कहेंगे, मास्ट सेल। तो ये क्या होते हैं, इस तरह के मास्ट सेल्स होते हैं। आपके मास्ट सेल्स के ऊपर कौन सी, यानी यहाँ पे क्या पड़ा हुआ था, पैथोजन पड़ा हुआ था, ये पैथोजन के पास आया, जब ये पैथोजन के पास आएगा तो आपके मास्ट सेल के ऊपर IgE आके लग जाएगी। कौन आके लग जाएगी, IgE। आपकी IgE आके इस मास्ट सेल की सरफेस के ऊपर लग जाएगी। जैसे ही ये इसकी सरफेस पर लगेगी, अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि ये एक नहीं बल्कि बहुत सारी आके लग जाती है इस तरह, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि आपका जो पैथोजन इंटर हो चुका है वो पैथोजन आके इनके साथ जुड़ जाता है, इस तरह क्रॉस लिंकिंग करा देता है। क्या करा देता है, क्रॉस लिंकिंग। यानी इस तरह की कोई दो चीजें हैं तो वो बीच में आके इनको ऐसे क्रॉस लिंक कर देगा, इधर से भी जुड़ जाएगा, इधर से भी जुड़ जाएगा, तो इस तरह ये क्या कर देगा, इस तरह क्रॉस लिंकिंग कर देगा। जैसे ही IgE की क्रॉस लिंकिंग होगी, नेक्स्ट प्रोसेस ये होता है कि आपका ये जो मास्ट सेल है ये क्या हो जाता है, एक्टिवेट हो जाता है। क्या हो जाता है, एक्टिवेट। जैसे ही ये एक्टिवेट होता है तो ये histamine रिलीज करता है। क्या रिलीज करता है, histamine का नाम सुना हुआ है, ये मीडिएटर है, इन्फ्लेमेशन काज कराता होता है, ठीक है। इन्फ्लेमेशन को हम डिटेल में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला आगे जाके ना जनरल पैथोलॉजी में। अभी ये देख लें कि histamine क्या कराता होता है, इन्फ्लेमेशन कराता होता है। जैसे ही इन्फ्लेम आपका histamine रिलीज होगा, तो मैं ये जरा साफ कर लूं इसको, तो आपका histamine बेसिकली चार चीजें कराता होता है। सबसे पहले आपका histamine करा देगा वेजोडाइलेशन। क्या कराएगा, वेजोडाइलेशन, मतलब आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्या कर जाएंगी, डायलेट कर जाएंगी। जब वो डायलेट करेंगी तो आपके न्यूट्रोफिल्स, ये ब्लड वेसल में जितने भी आपके पड़े हुए थे न्यूट्रोफिल मैक्रोफेजेस, ये इजीली बाहर निकल सकेंगे और पैथोजन जहां पे पड़ा हुआ है उस साइड पर इजीली आ सकेंगे। जब वेजोडाइलेशन होती है तो बीपी क्या होता है, इंक्रीज होता है कि लो होता है, लो हो जाता है। तो इसी वजह से आपका बीपी क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। दूसरा ये क्या कराती है, ब्रोंकोस्पाज्म कराती होती है। क्या कराती होती है, ब्रोंकोस्पाज्म। ब्रोंकोस्पाज्म क्या होती है कि आपकी जो ब्रोंक्यूल्स होती है वो सुकड़ जाएंगी, जैसे हाँ कंस्ट्रिक्ट हो जाएंगे। जब वो सुकड़ेंगी, कंस्ट्रिक्ट होंगी, तो आपको क्या हो जाएगी? शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाएगी। आपको आपके ब्रेथ जो है, सांस जो है क्या हो जाएंगे? शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाएगी आपको। इसके अलावा और ये क्या करती है, आपकी जो histamine होती है ये आपके जीआईटी में जो चीजें होती हैं उनकी मोर्टेलिटी बढ़ा देती है। जीआईटी में जो मोर्टेलिटी हो रही होती है ना, तो आपकी ये जीआईटी में क्या करा देगी? आपकी मोर्टेलिटी को बढ़ा देगी। जब जीआईटी में मोर्टेलिटी बढ़ेगी, ज्यादा चीजें मूव करेंगी, तो आपको क्या हो जाएगा? डायरिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डायरिया। और साथ में क्या हो जाएगी? वोमिटिंग हो जाएगी। क्या हो जाएगी? वोमिटिंग और डायरिया आप लोगों को ये हो जाता है, इस तरह की कंडीशन हो जाती है, क्योंकि वो मोर्टेलिटी बढ़ जाती है तो चीजें एबनॉर्मल हो जाती हैं जीआईटी की। इसके अलावा ये क्या करता है, आपकी स्किन के ऊपर रैश करा देगा। क्या करा देगा? स्किन के ऊपर रैशेस करा देगा, दाने से बन जाएंगे आपकी स्किन के ऊपर। तो ये histamine आपका जो है ना ये प्रोसेस करता होता है। आपको अगर स्किन एलर्जी हो जाए तो आप क्लोरामफेनिकोल जो टेबलेट यूज करते हैं वो कौन सी होती है? एंटी histamine होती है, ठीक है। वो histamine को जाके रोकती है ताकि आपकी स्किन के ऊपर जो एलर्जी हुई है, रैशेस बने हुए हैं, वो ना बने। आपके histamine कम हो जाए, एंटी histamine, तो इस तरह आपका क्या हो जाए, स्किन रैशेस या फिर स्किन की जो एलर्जी है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। तो मैं इसको रिपीट करता हूँ, सिंपल सा कंसेप्ट था। क्या कंसेप्ट था कि जब आपके किसी और कलर से रिपीट करते हैं इसको, ये आपका ब्लड ब्लड वेसल थी, ब्लड में जब आपके बेसोफिल पड़े होते हैं तो वो बेसोफिल होते हैं। जब वहां से वो सेक्रीट होते हैं तो कहां पहुंचते हैं? जब टिश्यूज में या at the site of inflammation पहुंचेंगे, now they are called mast cells. Now these mast cell, now IgE will be released, will be secreted, and it will come and it will attach on the surface of mast cells. It will be attached on the surface of mast cells. After that, what is the next process? That these antigens will come that have got that that have got entry into our body, जो हमारी body में दाखिल हो चुकी हैं, they will come and they will cross cross link these antibodies. When antibodies को क्या कर लेंगी? Cross link कर लेंगी। Then next process that your your mast cell will be activated. Mast cell क्या हो जाएंगे? Active हो जाएंगे। जैसे ही mast cell active होंगे, they will secrete the histamine mediator. Histamine mediator will perform four things. First one is the vasodilation. So your BP will be will be low, down हो जाएगा। उसके अलावा second process, it will cause the bronchospasm. So it will cause the shortness of breath. Third one, that it will cause the increase the motility of GIT, so it will cause the vomiting and diarrhea. And fourth one, it will cause the skin rashes. So ये four process आपके इस तरह होते हैं। और ये जो आपकी IgE होती है, ये hypersensitivity type 1 में भी यही काम होता है। ये हम आगे पढ़ेंगे कि हाइपर सेंसिटिविटी की फोर टाइप्स होती है, 1, 2, 3, 4। और ये क्या क्या होती हैं, कैसे कैसे होती हैं, इसको याद कर लें IgE को, ये IgE सेम इसी तरह यही प्रोसेस दोबारा कहां पे आएगा, हाइपरसेंसिटिविटी टाइप 1 में आएगा। तब आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है, मैं नहीं बताऊंगा आप लोगों को, तब आप लोग मुझे बताएंगे कि वहां पर हाइपरसेंसिटिविटी टाइप 1 में क्या होता है, ये चीजें कैसी होती हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस होगा, रिपीट करने की जरूरत है नहीं है। <clears throat> वेरी गुड। चलें जी, bind binds mast cells and basophils, वही बात कर रहे हैं, लेकिन basophils जब अंदर होंगे, basophils जब बाहर रहेंगे, mast cells cross links when expose to allergen, यानी ये कोई भी allergen या भी कोई भी आपकी जो एंटीजन है कोई भी आएगी वो allergen, यानी allergen मतलब होता है जो आपकी एलर्जी काज कराती है। एलर्जी क्यों काज कराएगी allergen, एलर्जी क्यों काज करा रहा है, क्या सिक्रेट करा रहा है, histamine. Histamine क्या करा रहा है, एलर्जी करा रहा है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, allergen. ये allergen होगा। Allergen mediating immediate type 1, जो टाइप 1 होती है वो इमीडिएट होती है। आप अगर कोई अल्लाह ना करे कोई गलत इंजेक्शन लग जाए तो टाइप 1 हो जाती है और ये फौरन रिस्पॉन्स करती है। और किसी को अगर किसी इंजेक्शन से कोई प्रॉब्लम है तो फौरन उसकी बॉडी के ऊपर रैशेस बनते हैं फौरन। अगर उसको आप जो है ना वो जो उसको रिएक्शन हुआ है उसका रिएक्शन का आप जो है मतलब उसका उसको ना संभालें तो वो within minutes, within thirty to forty minutes अल्लाह ना करे डेथ हो जाती है। ये बहुत जो है ना इमीडिएट टाइप 1 जो है ना बहुत ये खतरनाक होती है। मैंने खुद अपने आंखों से, मैं एक डॉक्टर के पास कर रहा था प्रैक्टिस, तो जब मेरी चल रही थी प्रैक्टिस तो उस वक्त जो है ना एमबीबीएस डॉक्टर था, उसने उसको इंजेक्ट किया बच्चे को। असल में उसके पास जो है ना इंजेक्शन रखा हुआ था, आपका लिवोफ्लॉक्सासिन इंजेक्शन उसमें पड़ा हुआ था, आपका वो जो है ना उसने रखा हुआ था साइड में, तो काफ़ी टाइम से वो बना पड़ा था, मतलब उसने उसको बनाया हुआ था, बल्कि सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन था, उसने उसको साइड में बनाया हुआ था, क्योंकि सेफ्ट्रियाक्सोन को जब आपने इंजेक्ट करना हो तब ही बनाया करें, उसके पाउडर को तभी मिक्स किया करें, रखा हुआ आप यूज़ नहीं कर सकते। उस बंदे ने शाम को उसको मिक्स करके रखा हुआ था, तो सुबह जब पेशेंट आया तो बच्चे को बुखार था काफ़ी ज़्यादा, तो उसने उसको इंजेक्शन लगाया, तो वो पीछे वाला बना हुआ जो रखा हुआ था उसने जैसे उसको बनाया उसको फ़ौरन रिएक्शन हुआ, उसकी बॉडी पे फ़ौरन रैशेस बने। मैं ऊपर ही ठहरा हुआ था, तो उसको बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ, बच्चे की हालत, बच्चे ऐसे गिरता सा चला गया अचानक से ना, तो डॉक्टर खुद भी डर गया, उसने जल्दी से उसको रिकमेंड किया, उससे नहीं संभाला गया डॉक्टर से कि इसको आप जो है ना वो आगे लेके जाएँ। जब तक वो आगे लेके गए बीच में ही बच्चे की क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। तो एज ए डॉक्टर हम जो है ना वो ज़िंदगी के साथ खेल रहे होते हैं, तो ऐसी चीज़ों पे हमें बहुत ज़्यादा केयर करनी होती है, बहुत ज़्यादा हमें ख्याल रखना होता है, लापरवाही नहीं करनी होती। अब वो बंदा, बीच की बात मुझे पता है दरमियान की, वो बंदा घर से अपनी बेगम से लड़ के आया था <laughs> वो डॉक्टर अपनी बेगम से लड़ के आया था, तो उसका दिमाग ख़राब हुआ था, तो ये लापरवाही उसको नहीं करनी चाहिए थी, तो उसने अपनी बीवी का गुस्से से जो है ना एक बच्चे की, छोटे बच्चे, मासूम बच्चे की जान चली। जी डॉक्टर साहब, हाँ एवल इंजेक्शन एंटी एलर्जिक होता है, लेकिन उसने वो भी दिया था, लेकिन उससे नहीं संभला गया था। टाइप 1 जो है ना ये काफी मतलब किस्म की होती है और इमीडिएट होती है। एवल, एवल, हाँ जी, एवल भी उसको दिया था, उसको एवल भी उसने एंटी फॉरेन का दिया था, एवल से भी उसको नहीं वो कंट्रोल होता, उसने उसको एट्रेक्स टेबलेट्स भी दी थी, लेकिन उस वक्त सिर्फ काम इंजेक्शन था, लेकिन वो नहीं उससे कवर हुआ था, पता नहीं उसको क्या हो गया था। एक तो मेरे ख्याल में बच्चे को फीवर ज्यादा था, क्योंकि आपको पता है फीवर जब ज्यादा हो, हंड्रेड प्लस हो, तो इंजेक्शन नहीं देना चाहिए जब तक टेम्परेचर डाउन ना हो। एक तो उसका टेम्परेचर ज्यादा था, उसने उसको इंजेक्शन दे दिया, उसका दिमाग पता नहीं कहाँ पे था, और दूसरा जो है ना उसने उसको पुराना पुराना इंजेक्शन दे दिया, तो इसलिए उसको मसला हो गया था। तो चलें खैर वापस आए। Type one hypersensitivity through release of inflammatory mediator such as histamine. Next है contributes to immunity to parasites by activating eosinophils. ये क्या होता है कि आपके जो eosinophils होते हैं उनकी सरफेस के ऊपर भी क्या लगी होती है, आपकी IgE लगी होती है। eosinophils क्या होते हैं? ये भी व्हाइट ब्लड सेल्स की टाइप होती है, ठीक है। ये आपके ब्लड में थे eosinophils, वहां से बाहर निकले साइट ऑफ इन्फेक्शन की जगह पर आपके eosinophils आपके पहुंच चुके हैं, ईओ एस I N O eosinophils ये होते हैं, ठीक है। eosinophils होते हैं आपके, ये पड़े होते हैं, तो इसकी सरफेस के ऊपर क्या आके लगेगी आपकी IgE आके लगेगी, बल्कि बुलेट सिमत में लगती है इस तरह IgE आके लगेगी। तो आपका कोई भी पैरासाइट आएगा जब eosinophils को, आपके पैरासाइट को कौन मारते होते हैं, कौन से व्हाइट ब्लड सेल्स? eosinophils मारते होते हैं, ठीक है। आपका पैरासाइट यानी कोई हेलमेंथ्स आया है, हेलमेंथ्स यानी पैरासाइट की टाइप होती है, ठीक है, हेल हेलमेंथ्स, इसको याद रख लें, ड्रामा आजकल चल रहा है संगे माह, तो वो हिलमन है ना, तो हिलमन से हेलमेंथ्स, तो इसकी शक्ल कुछ इस तरह की होती है आपके पैरासाइट की ना। तो ये आपका समझ लें कि आपका eosinophil है, उसके ऊपर क्या लगी हुई है आपकी इस तरह की IgE लगी हुई है, तो ये जाके इसके ऊपर इस तरह फिट होता है और इसके ऊपर फिट बैठ के फिर मीडिएटर्स रिलीज करता है और मीडिएटर्स इसकी साइटोटॉक्सिक किलिंग करते हैं। क्या करते हैं? साइटोटॉक्सिक किलिंग। साइटोटॉक्सिक किलिंग क्या होती है, मैंने बताया हुआ है पहले। टॉक्सिक जो है ना मीडिएटर्स सेक्रेट करेंगे और टॉक्सिक मीडिएटर्स जाके इसकी क्या कर देंगे, डायरेक्ट किलिंग कर देंगे। इसमें कोई और प्रोसेस फेगोसाइटोसिस या वो वाली चीजें नहीं है। साइटोटॉक्सिक रिलीज होगा, वो जाके इसकी क्या कर देंगे, किलिंग कर देंगे और इसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। इस तरह इसको मार देते हैं। तो ये मैं चीज रिपीट कर रहा हूँ कैसे भाई, यहाँ से eosinophils बाहर आए, इसके ऊपर IgE आके लग जाएगी, IgE जाके आपके पैरासाइट के ऊपर जाके अटैच होगी और जैसे ही IgE अटैच होगी तो आपके eosinophils एक्टिव हो जाएंगे। ये जैसे ही एक्टिव होंगे ये साइटोटॉक्सिक किलिंग कर देंगे उसकी, क्या कर देंगे उसकी, साइटोटॉक्सिक किलिंग कर देंगे। और इसको जो है ना एंटीबॉडी डिपेंडेंट साइटोटॉक्सिक किलिंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, एंटीबॉडी डिपेंडेंट साइटोटॉक्सिक किलिंग। ये क्या होती है, क्यों इसको एंटीबॉडी डिपेंडेंट साइटोटॉक्सिक किलिंग कहते हैं? साइटोटॉक्सिक किलिंग तो हो रही है कि साइटोटॉक्सिक मीडिएटर रिलीज हो रहा है, इसको कर रहे हैं, ये एंटीबॉडी डिपेंडेंट क्यों होती है? थोड़ा सा दिमाग लगाएं, थोड़ा सा।
वेरी गुड, क्योंकि यहां पर आपका IgE जो है ना वो आपकी हेल्प आउट कर रहा है। ये अगर IgE ना हो तो क्या किलिंग होगी? तो एंटीबॉडी आके एंटीबॉडी डिपेंड करा रही है, वो इसकी क्या करा रही है, किलिंग करा रही है। तो इसीलिए क्या है, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी डिपेंडेंट है। एंटीबॉडी होगी तो किलिंग होगी, वरना नहीं होगी। हो तो साइटोटॉक्सिक किलिंग रही है, लेकिन एंटीबॉडी डिपेंडेंट साइटोटॉक्सिक किलिंग हो रही है, तो इसलिए इसको बोलते हैं एंटीबॉडी साइटोटॉक्सिक किलिंग बोलते हैं। IgE समझ आ गया है? कोई चीज रह गई हो है? मैं देख लूं कि शायद कोई चीज रह ना गई हो। मेरे ख्याल में सारी हो गई है IgE के बारे में। चलें, उसके बाद है IgD। IgD, IgD not important, just देख लें। इसका फंक्शन अभी तक अनक्लियर है, रिकॉग्नाइज नहीं किया गया क्या फंक्शन होता है। Found on the surface of memory, sorry memory नहीं, many many B cells and in serum. और serum में भी ये होती है और ये आपके जो, uh, उसकी सरफेस पर भी ये लगी होती है। अगर वो पूछे तो वो कौन सी एंटीबॉडी है जो serum में भी होती है और आपके B सेल्स की सरफेस पर भी होती है, वो कौन सी होती है? आपकी IgD होती है। बस इसका यही एक एमसीक्यू इसकी बन सकती है अगर आ गई तो। आगे थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ा सा है ये दो टाइप आपने पहले पढ़ा हुआ है इसको, आपने पहले इसको पढ़ा हुआ है, आप लोग खुद इसको आंसर करेंगे। क्या है, बस पांच मिनट्स, मुझे पता थक चुके हैं आप लोग। Antigen type and memory, ये क्या होती है? Antigen type and memory ये दो तरह की होती है, Thymus Independent antigens और Thymus dependent antigen. पहले पढ़ा हुआ है आप लोगों ने ना, मैंने पढ़ाया था। अब थाइमस ये क्या होता है, इसमें सिंपल रीडिंग करते हैं। Antigens lacking a peptide component, जिनके पास लाइपोपॉलीसेकेराइड्स होते हैं यानी कि ग्राम नेगेटिव होते हैं, इनके पास प्रोटीन नहीं है। क्या नहीं है? प्रोटीन नहीं है। जब इनके पास प्रोटीन नहीं है तो क्या ये वाला सारा प्रोसेस होगा जो मैक्रोफेज पकड़ता था, टी सेल को देता था, टी सेल बी सेल को, बी सेल प्लाज्मा को, प्लाज्मा एंटीबॉडीज बनाते थे और एंटीबॉडीज जाके किल करते थे, ये प्रोसेस होगा? क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें प्रोटीन और आपके टी सेल्स सिर्फ उसी को रिकॉग्नाइज करते हैं जिनके पास क्या होती है, प्रोटीन होती है, लेकिन इसमें प्रोटीन नहीं है, तो मतलब इसमें टी सेल इन्वॉल्व नहीं है। टी सेल इन्वॉल्व नहीं है तो ये कौन सी है? Thymus Independent है, क्योंकि आपके टी सेल्स मैच्योर कहाँ होते हैं? थाइमस में, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? Thymus independent antigen. Antigen lacking peptide component, example lipopolysaccharide, इनमें पेप्टाइड कंपोनेंट नहीं होता, from gram negative bacteria, can not be presented by MHC, MHC class 2 T cells, weakly immunogenic, इनका रिस्पॉन्स क्या होता है? वीक रिस्पॉन्स होता है, ठीक है। और ये किसके जरिए फिर एक्टिव होंगी? यहां से, मैंने पढ़ाया था ना, यहां से ये BCR IgM के जरिए इसको क्या करेंगी? बी सेल को एक्टिव करती हैं और फिर इसको सेकंड सिग्नल मिलता था बी सेल को, फिर आपका बी सेल क्या होता था, एक्टिव होता था। Vaccines often require boosters and adjuvants. Example, capsular polysaccharide subunit of Streptococcus pneumoniae PPSV23। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है वो, वो कह रहा है कि PPSV3, 23, 23। इसका क्या मतलब होता है? ये होता है आपका polysaccharide, sorry Streptococcus pneumoniae, pneumoniae Streptococcus या स्ट्रेप्टोकोकल, निमोकोकल या फिर स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई, कुछ भी ले लें। और पी एस से पॉलीसेकेराइड, वी से वैक्सीन और 23 इसका नंबर होता है। ये क्या होती है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका पॉलीसेकेराइड होता है। क्या होता है? आपका पॉलीसेकेराइड होता है। तो इसमें ये वाला प्रोसेस नहीं होगा। तो जो इम्यून सिस्टम जो एक्टिवेट होता है वो वीक सा होता है। क्या होता है? वीक सा होता है। अब इसमें हमने वैक्सीन तो दे दिया है, इम्यून सिस्टम में बनेंगे तो सही मेमोरी सेल्स, लेकिन वीक से बनेंगे, स्ट्रॉन्ग नहीं बनेंगे। तो वीक से आपके क्या बनेंगे? मेमोरी सेल्स बनेंगे। तो इसका, इसलिए हम इसको, हमें नीड होती है, हम क्या देते रहे इसको? बूस्टर्स देते रहे। Often require boosters and adjuvants. Adjuvants क्या होते हैं? मैंने बताया था कि आपकी जो, जो आपकी वैक्सीन होती है उसकी ओरिजिनल वैक्सीन के साथ हम एक एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स देते हैं जो जाके आपकी वैक्सीन को बेटर काम कराती है। तो हम ये एडजुवेंट्स देते रहेंगे उसको, और साथ में क्या है, हम उसको बूस्टर्स देते रहेंगे। बूस्टर्स क्या होते हैं? ऐसे डॉक्टर आपको पता होना चाहिए। बूस्टर्स ठीक है, एनर्जाइज करते हैं, लेकिन वैक्सीनेशन की फॉर्म में बूस्टर्स का क्या मतलब होता है? बूस्टर्स का मतलब होता है कि जैसे आजकल कोविड के बूस्टर्स देते हैं हम, एक वैक्सीन दी कुछ अर्से के बाद दूसरी वैक्सीन दी कुछ अर्से के बाद तीसरी, इसे बोलते हैं बूस्टर्स, कि बूस्ट अप करना, चीजों को बिल्ड अप करना, दोबारा इंक्रीज करना, कि अरसे अरसे के बाद दोबारा उसकी छोटी छोटी वैक्सीन उसको लगती रहेंगी, इसे कहते हैं बूस्टर्स। ये समझ आ गया Thymus Independent एंटीजन? इसको रिपीट करूं? देखिए थके थके से बैठे हैं मुझे पता है, लेकिन अगर समझ नहीं आई तो मैं रिपीट कर देता हूं, एक मिनट लगेगा, रिपीट कर दूं? कर देता हूं रिपीट, कोई बात नहीं, अगर इतना टाइम दे दिया तो दो चार मिनट और भी दे दे। चले, इसमें क्या होता है कि आपकी वो वाली एंटीजन होती है जिनमें जो लाइपोपॉलीसेकेराइड्स होते हैं, इनके पास आपकी प्रोटीन नहीं होती। प्रोटीन नहीं होगी तो ये सारा सिस्टम नहीं होगा, तो आपका जो इम्यून सिस्टम बनेगा वो क्या होगा? वीक सा होगा। तो इसलिए हमें क्या नीड होते हैं? बूस्टर्स नीड होते हैं या फिर एडजुवेंट्स नीड होते हैं जो इजाफी हम देते हैं, जो आपकी वैक्सीन को बेटर काम करने में रोल किरदार अदा करती है। और इसके एग्जांपल है कैप्सुलर पॉलीसेकेराइड्स होती हैं, सब यूनिट ऑफ स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई, इसके खिलाफ हम वैक्सीनेशन करते हैं और इसके शॉर्ट फॉर्म है PPSV23 vaccine. समझ आ गया?
चलें बस आखिरी है, हो गया है, हो गया है, सब्र का फल मीठा होता है। Thymus dependent antigens, antigens containing a protein component, जैसा कि आपकी ये एग्जांपल उसने दी है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई, ये सी से हो गया कॉन्जुगेटेड वैक्सीन वी थर्टीन। इसका क्या मतलब होता है कि आपका जो पॉलीसेकेराइड होता है, ये भी स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई के खिलाफ ही वैक्सीन होती है, लेकिन हम पॉलीसेकेराइड के साथ एक डिफ्थेरिया टॉक्सिन लाइक प्रोटीन, यानी डिफ्थेरिया की तरह, डिफ्थेरिया जो टॉक्सिन होता है ना, डिफ्थेरिया टॉक्सिन है, उसकी तरह की हम एक प्रोटीन जो है ना इसके साथ जोड़ देते हैं। क्या जोड़ देते हैं? प्रोटीन। जब वो प्रोटीन आ गई तो अब ये वाला प्रोसेस एक्टिव होगा सारा, है वही वैक्सीन पॉलीसेकेराइड वाली है, लेकिन ये रिप्रेजेंट होगी टी सेल्स को टी सेल, बी सेल्स को बी सेल, प्लाज्मा सेल्स को प्लाज्मा सेल्स, एंटीबायोटिक्स और एंटीबायोटिक्स इसकी क्या कर देंगे, किलिंग। ये सारा प्रोसेस होगा क्योंकि इसकी वैक्सीन में प्रोटीन होती है। तो इसमें क्लास स्विचिंग भी होती है, यानी ये इंटरल्यूकिन फोर और इंटरल्यूकिन फाइव का काम चलेगा यहाँ पर, और आईजीएम से आईजीजी या फिर आईजीई या फिर आईजीए बनेगी, क्लास स्विचिंग होगी। और यहाँ पर क्लास स्विचिंग होती है, वहां पर मेमोरी सेल्स भी स्ट्रांग बनते हैं और आपकी immunity भी क्या होती है, strong. So immunologic memory occur as a result of direct contact of B cells with T helper cells, यानी टी हेल्पर सेल्स टू के साथ इसका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होगा तो ये मेमोरी सेल्स बनेंगे और ये थोड़ी एक्टिव किस्म की होगी। और इसकी एग्जांपल यही है कि पीसीवी थर्टीन वैक्सीन के इसमें हमने इस चीज को ऐड कर दिया है। जस्ट सेकंड में देख लूं कि कोई चीज रह ना गई हो, बाकी हम लोगों ने कर लिए है, आप लोगों ने कर दिखाया है। कोई सवाल हो आप लोगों का? वही बात, जो Thymus Independent होती है ये मोर स्पेसिफिक होती है और ये मोर स्पेसिफिक नहीं होती है, लेस स्पेसिफिक होती है। कोई चीज रह गई हो, आप लोगों को समझ ना आई हो, रिपीट करने की जरूरत हो, कोई क्वेश्चन हो, हम्म, कोई सवाल नहीं है? चलें ठीक है, अल्लाह हाफिज।